छिंदवाड़ा में पूरे मध्य प्रदेश में 6200 किलोमीटर सफर तय करने वाली राहुल कमलनाथ संदेश यात्रा का छिंदवाड़ा आगमन हुआ, जिस यात्रा को पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भोपाल से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था। इस यात्रा का उद्देश्य यह है कि मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार ने 15 महीनों से कम समय में विपरीत परिस्थितियों में उन्होंने नौजवान, किसान, मजदूर के हित में काम किया, जिन कामों से भारतीय जनता पार्टी घबराकर एक जनहित में काम करने वाली सरकार को गिरा दिया। इसलिए आम जनता के पास में उनके कामों को लेकर जा रहे हैं, बताने का प्रयास कर रहे हैं कि आज देश और संविधान बचाने की जरूरत है। आज भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार हावी हो गई है, जिसके खिलाफ लड़कर के संविधान, देश और नौजवान को बचाने की जरूरत है। इस संदेश यात्रा के माध्यम से कमलनाथ जी ने जितने अच्छे काम किए हैं, उस काम को आम जनता को बताने का प्रयास कर रहे हैं। चाहे 27 लाख किसानों की कर्ज माफी हो, चाहे ओबीसी सामान्य वर्गों को आरक्षण देने की बात हो, हजारों गौशालाओं का निर्माण किया गया है। कमलनाथ जी ने जो कहा है वही किया है, इसलिए संदेश यात्रा के माध्यम से आम जनता के पास जा रहे हैं। उस सरकार को चुनिए, उस पार्टी को चुनिए जिनके पास एक विजन है, हर वर्गों के लिए उनके पास काम है। और कमलनाथ जी ने आम जनता से वचन दिया, जो वादा किया है उन वादों को लेकर जा रहे हैं। अगर कमलनाथ की सरकार आती है तो पाँच सौ रुपए में सिलेंडर देंगे और बाकी बचे हुए किसान कर्ज माफी करेंगे। ऐसा इस संदेश यात्रा में शामिल मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महामंत्री और मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग विभाग के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष पवन कुमार पटेल ने कहा है।
देखिए, आज मैं एक राहुल कमलनाथ संदेश यात्रा लेकर के छिंदवाड़ा आया हुआ हूँ। ये हमारी यात्रा को माननीय कमलनाथ जी ने झंडी दिखाकर भोपाल से रवाना किया था। ये यात्रा पूरे मध्य प्रदेश में करीब 6200 किलोमीटर का सफ़र तय करेगी, जिसमें हमारा चौदह किलोमीटर की पदयात्रा शामिल है। हमारी यात्रा का उद्देश्य वही है जो हमारे नेता आदरणीय कमलनाथ जी ने पंद्रह महीना से कम समय काम करने को उनको मौका मिला विपरीत परिस्थितियों में। उन्होंने जितने जनहितैषी काम आम जनता, नौजवान, किसान, मजदूर के हित में काम किया, जिन कामों से भाजपा घबरा करके एक जनहितैषी का सरकार काम कर रही सरकार को गिरा दिया, इसलिए हम आम जनता के पास में उनके कामों को लेके जा रहे हैं और बताने का प्रयास कर रहे हैं। ये प्रयास हम सिर्फ इसलिए नहीं कर रहे हैं कि हम कांग्रेस पार्टी के छोटे से कार्यकर्ता हैं, बल्कि प्रयास मैं इसलिए कर रहा हूँ कि आज हमारे देश और संविधान को बचाने की ज़रूरत है। आज भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह फिरका परस्त ताकतें इस देश और प्रदेश में हावी हो गई हैं, उनके खिलाफ लड़ करके हमें संविधान और देश नौजवान को बचाने की ज़रूरत है। और माननीय कमलनाथ जी ने जितने अच्छे काम किए हैं, चाहे हर आम जनता को बताने का प्रयास कर रहे हैं, चाहे 27 लाख किसानों की कर्ज माफ़ी की बात हो, चाहे हमारे ओबीसी के साथी को 27 प्रतिशत आरक्षण देने की बात हो, चाहे हमारे सामान्य वर्ग के साथी को 10 प्रतिशत आरक्षण देने की बात हो, और उसके बाद उन्होंने हज़ारों गौशालाओं का निर्माण किया। तो कमलनाथ जी ने जो कहा है वो किया है। इसलिए हम आम जनता के पास जा रहे हैं कि जो कहा है उस सरकार को चुनिए, उस पार्टी को चुनिए जिसने जिसके नेता आदरणीय कमलनाथ जी के पास एक विज़न है, हर वर्ग के लिए उनके पास काम है। और फिर से जो कमलनाथ जी ने फिर से उन्होंने जो आम जनता से वचन दिया है, वादा किया है, उन वादों को लेकर जा रहे हैं कि अगर कमलनाथ जी की सरकार आएगी तो हम पाँच सौ रुपये में सिलेंडर देंगे और बाकी बचे हुए जो किसान कर्ज माफ़ी उनको आगे चालू करेंगे। मैं पवन कुमार पटेल हूँ, महामंत्री मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी में और पिछड़ा वर्ग विभाग का प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष हूँ।
छिंदवाड़ा से INBCN NEWS के लिए गजानन बोरकर की रिपोर्ट।